Good morning dear student. हम चैप्टर आज न्यू स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है ओवर बॉडी और क्लास है अपनी सेकंड और सब्जेक्ट है अपना ईवीएस। चैप्टर नंबर सेकंड, देखो चैप्टर का नाम क्या है, ओवर बॉडी, हमारी बॉडी। फर्स्ट क्या लिखा हुआ है, we all have grown one more year older. हम सब एक साल और बड़े हो गए हैं। क्या बोल रहा है वो, हम सब एक साल और बड़े हो गए हैं। Has the size of your shoes. जैसे जैसे अपन बड़े होते हैं वैसे अपने साइज, शूज़ की साइज़ भी बढ़ती जाती है। ये आपने भी देखा है, जैसे अपनी अपनी एज बढ़ती है वैसे अपने वैसे वैसे अपने शूज़ की साइज़ भी बढ़ती रहती है। When you grow your height also increase up to certain age. जैसे जैसे अपनी एज बढ़ती है वैसे वैसे अपनी हाइट भी इंक्रीज होती जाती है, बढ़ती जाती है। ये देखो, सबसे कम जब छोटे थे तो ऐसी हाइट थी, थोड़े बड़े हुए तो ऐसी, फिर उससे बड़े हुए तो ऐसी, फिर ऐसी, फिर ऐसी, फिर ऐसी, फिर ऐसी। जैसे ये ये सबसे पहले जब बहुत ही छोटे थे, बच्चे थे, उस टाइम का ये फोटो है। जैसे जैसे अपनी एज बढ़ती है वैसे वैसे अपनी बॉडी भी चेंज होती रहती है। You might be knowing various part of your body. आप अपने शरीर के विभिन्न अंगों को जानते होंगे। जानते हो आप अपने शरीर के विभिन्न अंगों को जानते हैं, अपने शरीर के कौन कौन से बॉडी के पार्ट्स होते हैं वो आपको सबको पता ही होगा। लेट्स रिकॉल, आओ याद करते हैं। Name the labelled part of your body. अब इसमें देखो, ये एक बच्चे का, बॉय का चित्र दिया हुआ है। पिक किसकी दी हुई है, बॉय की। अब उसमें ये आपके सब एरो दिए हुए हैं। ये <clears throat> आपके फर्स्ट क्लास में भी आता है, सेकंड में भी आता है, कंटिन्यू ये फर्स्ट सेकंड थर्ड तक ये चलता रहता है चैप्टर। तो फर्स्ट क्लास में ये आपके पहले भी ये फर्स्ट क्लास में आया होगा। अब इस चित्र, इस पिक को आप देखो, ये किसकी पिक है, एक लड़के की। इसमें सब बॉडी के पार्ट्स के नेम आपको यहाँ फिल करने हैं। मैं आपको एक दो नेम बता देती हूँ, फिर आगे आप अपने आप फिल करोगे। जैसे सबसे पहले ये लिखा हुआ है आईज, तो यहाँ लिखोगे आईज। ये है माउथ, तो यहाँ लिखोगे माउथ। कहाँ पे एरो दिया हुआ है, ईयर पे, तो यहाँ लिखोगे ईयर। ऐसे कैसे आपको ये सब नेम फिल करने हैं। आगे देखो, इंटरनल ऑर्गन्स। इंटरनल ऑर्गन्स किसको बोलते हैं, जो आंतरिक होते हैं। इंटरनल ऑर्गन्स किसको बोलते हैं, जो शरीर के अंदर होते हैं अपने, उनको क्या बोलते हैं, internal organs. Our body has various internal organs. हमारे शरीर में विभिन्न आंतरिक अंग होते हैं, इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं बहुत सारे अलग अलग तरह के।
These internal organs are essential for working of our body. आंतरिक अंग होते हैं वो हमारे शरीर के काम करने के लिए आवश्यक होते हैं। अपने शरीर को चलाने के लिए आंतरिक अंगों का होना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे हार्ट है, हार्ट अपने आंतरिक है, इंटरनल ऑर्गन्स है। हार्ट होता है वो क्या इंटरनल ऑर्गन्स है और हार्ट क्या करता है, ब्लड का सर्कुलेशन करता है। जैसे लंग्स होते हैं, लंग्स किसको बोलते हैं, फेफड़े को। लंग्स होते हैं वो अपने क्या काम आते हैं, ब्रीथिंग, अपने सांस लेने के लिए काम आते हैं। तो ये सब क्या है, इंटरनल ऑर्गन्स है। Some of the very important organs are heart, lungs, stomach and brain. ये अपने बहुत ही महत्वपूर्ण इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं, जैसे हार्ट है, लंग्स है, स्टोमक है और ब्रेन है। हार्ट किसको बोलते हैं, हृदय को, लंग्स बोलते हैं फेफड़ों को, स्टोमक बोलते हैं पेट को और ब्रेन बोलते हैं मस्तिष्क को। Fit these internal organs at their right place in the body. अब ये इंटरनल ऑर्गन्स के ने यहाँ पिक दी हुई है इंटरनल ऑर्गन्स की। अब इसको आपको बॉडी के अंदर सही जगह पे लगानी है। अब ये देखो, ये फर्स्ट पिक किसकी है, आपके लंग्स की है। लंग्स कहाँ लगते हैं हमेशा, लंग्स हमेशा इस साइड आते हैं, यहाँ पे आते हैं लंग्स। फिर है ये क्या है, हार्ट। हार्ट कहाँ होता है, यहाँ बीच में होता है। ब्रेन कहाँ होता है, यहाँ पे होता है। फिर ये क्या है, स्टमक। स्टमक अपने कहाँ होता है, यहाँ होता है। तो यहाँ पे इनको सही जगह पे लगाना है। For this write the number of the organ at right places in the body. हमारे शरीर के शरीर में अंगों की संख्या सही जगह पर लिखिए। Some function are given here to which organ would you link these function. अब यहाँ पे आपको क्या बताना, इनके सबके बताने के कौन से फंक्शन अपने ऑर्गन्स होते हैं, कौन से काम आते हैं और कौन से फंक्शन करते हैं। जैसे थिंकिंग और लर्निंग, ये फंक्शन है। तो ये ऑर्गन, इसमें कौन सा ऑर्गन अपने यूज आता है, थिंकिंग और लर्निंग के लिए क्या काम आता है, ब्रेन। क्या काम आता है, ब्रेन। तो यहाँ क्या लिखोगे, ब्रेन। थिंकिंग एंड लर्निंग के आगे क्या लिखोगे, ब्रेन। अपन किससे सोचते हैं और किससे याद करते हैं, अपन ब्रेन से करते हैं। तो यहाँ क्या आएगा, brain. Pumping of blood, blood का पंपिंग कैसे होता है, वो किससे होता है, हार्ट से। अगर हार्ट नहीं होगा तो अपने ब्लड का सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा। तो पंपिंग ऑफ ब्लड, यहाँ क्या लिखोगे, हार्ट। डाइजेशन ऑफ फूड, अपने फूड को डाइजेशन कौन करता है, अपने फूड को कौन पचाता है, स्टोमक। तो यहाँ क्या आएगा, स्टोमक। ब्रीथिंग अपन किससे करते हैं, कौन से ऑर्गन से ब्रीथिंग होती है, लंग्स से। तो यहाँ क्या आएगा, लंग्स। लंग्स किसको बोलते हैं, फेफड़ों को। और ब्रीथिंग का अर्थ होता है सांस लेना। अपन सांस किससे लेते हैं, लंग्स से, फेफड़ों से। तो यहाँ क्या आएगा, लंग्स।
Write the function of the following. यहाँ पे कुछ का कार्य दिए हुए, select from to hear, to see, to taste, to smell. अब यहाँ पे आपको यहाँ से देख के यहाँ, यहाँ पर आपको फिल करना है। जैसे आईज है, आईज से अपन क्या करते हैं? टू सी। सी का अर्थ होता है देखना। अपन आईज से क्या करते हैं? देखते हैं। तो आईज के आगे क्या आएगा? टू सी। उसके बाद है ईयर्स। ईयर्स अपने क्या काम आते हैं? ईयर्स से अपन क्या करते हैं? ईयर्स से अपन सुनते हैं। तो क्या आएगा? To hear. Ears to hear. Ears के आगे क्या लिखोगे? To hear. फिर है टंग। टंग से अपन क्या करते हैं? टेस्ट लेते हैं। क्या करते हैं? टेस्ट लेते हैं। तो यहाँ क्या आएगा? टंग टू टेस्ट। टंग के आगे क्या लिखोगे? To test. फिर है नोज। नोज अप, नोज अपने क्या काम आता है? To smell. तो नोज के आगे क्या लिखोगे? To smell. अब जैसे सबसे पहले ये है, आइसक्रीम खा रही है, तो ये इसका टेस्ट किससे आ रहा है? इसको टंग से। ये है फ्लावर रोज़ का, उससे ये क्या कर रहा है? स्मेल ले रहा है। तो यहाँ ये क्या है? नोज से स्मेल ले रहा है। तो इसमें किसका यूज़ हो रहा है? नोज़ का। जैसे ये है, ये क्या कर रही है? सुन रही है। तो यहाँ पे क्या आएगा? हियर. और ये देखो, ये देख रही है बुक को, बुक को पढ़ रही है, रीडिंग कर रही है। तो यहाँ पे क्या आएगा? अपन किससे पढ़ते हैं, किससे देखते हैं? सी। सी का अर्थ होता है देखना। अपन किससे देखते हैं? आँखों से। तो यहाँ क्या आएगा? आईज। ये देखो, ये पढ़ रही है। Thank you.